नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ मोदी से नाराज है, यह तो दुनिया जान चुकी है। मोहन भागवत ने जिस तरह से बिना नाम लिए हुए प्रधानमंत्री की क्लास लगाई है वो अभूतपूर्व है। अहंकारी, अकर्मण्य, अराजक, आराम तलब सब बोल दिया संघ प्रमुख ने। लेकिन भाजपा वाले भी मोदी से छुटकारा पाने की जुगत में लग गए हैं क्या? यह सोचने वाली भी बात है और हैरान करने वाली भी बात है। लेकिन राजनीति असंभवों के संभवीकरण का ही तो खेल है। जी हां, खेल। और खेल शब्द पर मैं खास तौर पर जोर दे रहा हूं क्योंकि भाजपा में नरेंद्र मोदी के साथ खेल हो गया है, या कहिए भाजपा ने नरेंद्र मोदी के साथ खेल कर दिया है। यकीन ना हो तो जरा भाजपा की वेबसाइट देख लीजिए। यह है भाजपा की वेबसाइट का मुख्य पृष्ठ। सांसदों, मंत्रियों के साथ प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और लोकसभा के अध्यक्ष। एक बात गौर की आपने, यह फोटो पुरानी संसद के सामने वाली है। मतलब बना भले नया लिया हो, लेकिन गौरव बोध तो पुरानी संसद से ही आता है। खैर, इस वेबसाइट के सबसे ऊपर दाहिनी तरफ एक मेन्यू बना हुआ है, तीन डंडी का निशान देखिए। इस पर क्लिक करते ही पार्टी का पूरा ढांचा सामने आ जाता है। पार्टी का परिचय, दस्तावेज, फिर नेतृत्व, संस्थापक, पुराने अध्यक्ष, मोर्चे कौन-कौन से हैं, फिर मीडिया संसाधन, साहित्य, और सबसे दाहिनी तरफ है भाजपा का असली ढांचा, संगठन। संगठन वाले खाने में सबसे ऊपर है मार्गदर्शक मंडल। अभी तक मार्गदर्शक मंडल से आप क्या सोचते थे? वाजपेयी, आडवाणी और murlimanoharjoshi. वाजपेयी जी के देहांत के बाद से इनमें दो ही लोग बच गए, lalkrishnaadvani और murlimanoharjoshi. बिल्कुल सही सोचते हैं आप, हम भी वही सोचते थे। तो चलिए मार्गदर्शक मंडल पर जरा क्लिक करके देखते हैं क्या आता है। ये क्या, हे जगन्नाथ, हे प्रेमानंद, ये मैं क्या देख रहा हूं? नरेंद्र मोदी भाजपा के मार्गदर्शक मंडल में, वो भी पहले नंबर पर। देखिए lalkrishnaadvani दूसरे नंबर पर जा चुके हैं, लेकिन जब थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो और चौंक जाएंगे। तीसरे नंबर पर तो डॉक्टर murlimanoharjoshi बरकरार हैं, लेकिन चौथे नंबर पर रक्षा मंत्री rajnathsingh को डाल दिया गया है मार्गदर्शक मंडल में। और यह कोई अंदाजा नहीं है, आप जो देख रहे हैं वो आपके सामने है। भाजपा ने खुद ऐलान कर दिया है कि हमने मोदी और rajnathsingh दोनों को अपने मार्गदर्शक मंडल में डाल दिया है। अच्छा, ऐसा भी नहीं है कि पार्टी अपने सभी बड़े नेताओं को मार्गदर्शक मान लेती है। अगर ऐसा होता तो कम से कम जितने भी जीवित पूर्व अध्यक्ष होते वो इसमें शामिल होते, लेकिन ऐसा है नहीं। अगर ऐसा होता तो इसमें नितिन गडकरी भी होते मार्गदर्शक मंडल में, वेंकैया नायडू भी होते, amitshah भी होते।
लेकिन ऐसा नहीं किया गया है। पार्टी मार्गदर्शक मंडल में उन्हीं नेताओं को रखती है जो सक्रिय राजनीति से दूर हो चुके हैं और जिन्होंने पार्टी को नई दिशा दी हो। वाजपेयी, आडवाणी और murlimanoharjoshi को मार्गदर्शक मंडल में भेजने के लिए यही फॉर्मूला बनाया गया था। एक फॉर्मूला तो यह भी था कि 75 पार के नेताओं को घर बैठ जाना चाहिए। वाजपेयी, आडवाणी और जोशी तीनों इसी फॉर्मूले में फिट कर दिए गए थे। लेकिन नरेंद्र मोदी तो केवल 73 साल के हैं, सितंबर में 74 के होंगे, और राजनाथ सिंह तो 72 के ही हैं। लेकिन पार्टी ने दोनों को अभी से मार्गदर्शक मंडल में डाल दिया है। ये थोड़ा अजीब नहीं लगता आपको? इसकी वजह क्या हो सकती है? लोग एक दूसरे से पूछ रहे हैं कि भाजपा ने एडवांस में प्लानिंग कर ली है क्या? कहीं ऐसा तो नहीं कि 75 के होने से पहले ही पार्टी मोदी के विकल्प की तलाश में जुट चुकी हो और मोदी को बता दिया गया हो कि आपकी नई जगह जो है वो आडवाणी और murlimanoharjoshi के साथ हमने तय कर दिए, राजनाथ सिंह को भी। खासकर संघ प्रमुख मोहन भागवत के बयान के बाद से भाजपा मुख्यालय के गलियारों में खुसुर फुसुर बहुत तेज है, क्योंकि संगठन में फेरबदल करने की हिम्मत कोई वेबसाइट का मैनेजर तो नहीं कर सकता है। ये तो वही करेगा जो उसे लिख कर दिया जाएगा कि फला नेता को संगठन में फला जगह डाल दो। वो भी कोई जिम्मेदार आदमी लिख कर देगा तभी करेगा। तो सवाल है कि भाजपा की वेबसाइट चलाने वाले को किसने लिख कर दिया कि नरेंद्र मोदी और राजनाथ सिंह को मार्गदर्शक मंडल में डाल दो? ये कोई गलती नहीं लगती है, ना ही कुछ सामान्य लगता है। लोग पूछ रहे हैं कि किसने क्या किया है, मोदी को मार्गदर्शक मंडल में डाला किसने? अच्छा, हमने सोचा कि चलो एक बार देख लिया जाए कि केंद्रीय चुनाव परिषद और संसदीय बोर्ड में क्या स्थिति है, वो भी वेबसाइट पर ही मौजूद है। देखिए, मार्गदर्शक मंडल के ठीक नीचे संसदीय बोर्ड का कॉलम है और उसके ठीक नीचे केंद्रीय चुनाव परिषद। यही दोनों मोर्चे भाजपा के सबसे ताकतवर मोर्चे हैं, वहीं से सब कुछ होता है। कौन कहां से चुनाव लड़ेगा, कौन राज्यपाल बनेगा, कौन राज्यसभा जाएगा, कौन विधानसभा लड़ेगा, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, सब यहीं से तय होता है। तो संसदीय बोर्ड में अध्यक्ष जेपी नड्डा के तुरंत बाद नरेंद्र मोदी हैं और उनके बाद राजनाथ सिंह और फिर amitshah. केंद्रीय चुनाव परिषद में भी बिल्कुल यही वाला क्रम है, पहले जेपी नड्डा, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष, फिर नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री, फिर राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री और इसके बाद amitshah गृह मंत्री। बिल्कुल सेम टू सेम संसदीय बोर्ड और केंद्रीय चुनाव परिषद।
फिर भाजपा ने मोदी और शाह को मार्गदर्शक मंडल में क्यों डाला? देखिए कि भाजपा का जो मार्गदर्शक मंडल है वो पार्टी को कोई मार्ग नहीं दिखाता, उन्हें खुद मार्ग दिखाने के लिए सहारे की जरूरत पड़ती है। इसलिए लिखा होगा कि जिसको मार्ग दिखाना पड़े उसको मार्गदर्शक में डालो। आडवाणी और murlimanoharjoshi दोनों ही सहारे से ही चल पाते। तो क्या भाजपा मोदी और rajnathsingh को लेकर भी ऐसे ही सोचने लगी है? लगता तो नहीं है, लेकिन यह भी नहीं लगता कि वेबसाइट पर जो हुआ है वो हवा में हुआ होगा। जो भी हो, इसकी चर्चा बहुत है और भाजपा से बाहर से ज्यादा लोग भाजपा के अंदर मजे ले रहे हैं इस पर। देखिए, एक बात तो सच है कि नरेंद्र मोदी के कमजोर होने से विपक्ष को चाहे जितना अच्छा लग रहा हो, लेकिन उससे ज्यादा अच्छा भाजपा के अंदर मोदी के विरोधियों को लग रहा है। यहां तक कि कुछ मुख्यमंत्रियों, पूर्व मुख्यमंत्रियों और पूर्व उप मुख्यमंत्रियों को भी लग रहा है, क्योंकि नरेंद्र मोदी और amitshah ने उस दौर में उनको पाताल में फेंक दिया जब वो अपनी राजनीति के शिखर पर थे, और उनमें से ज्यादातर नरेंद्र मोदी से कम उम्र के थे। शिवराज सिंह चौहान की उम्र तो केवल पैंसठ साल है, उमा भारती भी केवल पैंसठ साल की हैं, वसुंधरा राजे और रमन सिंह इकहत्तर साल के हैं। कहने को रमन सिंह विधानसभा के स्पीकर बना दिए गए और शिवराज सिंह केंद्र में मंत्री, लेकिन वसुंधरा राजे और उमा भारती भाजपा की राजनीति को अपने दम पर सत्ता तक पहुंचाने वाली महिलाओं का जिक्र जब भी आएगा तो अभी तक के हिसाब से सिर्फ इन्हीं दोनों का नाम आएगा। और मोदी ने सत्ता में आने के बाद सबसे पहले इन्हीं दोनों को ठिकाने लगाया। और शिवराज सिंह ने तो कभी सोचा भी नहीं होगा कि उन्हें भोपाल के मुख्यमंत्री निवास से उठाकर ऐसे दिल्ली फेंक दिया जाएगा। लेकिन यही राजनीति है, भले गलती ही सही, भले गफलत ही सही, लेकिन ऐसे तमाम नेताओं के दिल से पूछ लीजिए, नरेंद्र मोदी का नाम भाजपा के मार्गदर्शक मंडल में देखकर कैसा लगता है? उनकी आंखों में जो तरावट नजर आएगी उसे सिर्फ समझा जा सकता है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19 India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।